समस्त विद्याले परिवार को श्वतंतरता दिवस की ढेर सारी शुप कामनाएं प्यारे बच्चों, शम्मानित अविभावक बंदुओं तथा विद्यार्थियों को अपने उद्देश से की ओर ले जाने वाले सम्मानित गुर्जनों आज हम लोग श्वतंतरता दिवस के इस पावन पुनीत अवशर पर अतीत में देश के लिए संघर्स करने वाले उन महापुर्शों को इसमृत करने का दिवश है जिनों ने अपने बलिदान त्याग और राष्ट के प्रति समर्पन के कारण स्वयम को इस राष्ट की उन्नत के लिए राष्ट की आजादी के लिए बलिदान कर दिया है सबसे पहले हम उन महापुर्षों को आज की दिन इस्मृत करते हैं उन महापुर्षों को सच्छी सरद्धानजली अर्पित करते हैं तथा उन महापुर्षों के प्रती सरद्धानमन करते हुए सत सत बार उनको प्रणाम करते हैं साथ ही साथ यह दिन हमें शंकल्प लेने का दिवश है कि हम उन महापुर्शों के इस महान कारे को जिसके कारण हमारी आजादी मिली है इस आजादी को अच्छुन रखेंगे सद्यू बनाए रखेंगे तथा इसको नित नव आगे ले जाने के लिए राष्ट के लिए अपने राष्ट को सर्वोत्तम बनाने के लिए जहां भी हम लगे हुए हैं वहां अपना सर्वोत्कृष्ट देने का प्रयास करेंगे सम्मानित अव्यावग बंदूओं प्यारे बच्चों आज का दिन हमारे देश के लिए गवरोशाली दिन है आज के दिन हम लोगों को बहुत बड़ा संकल्प लेने का दिन है हमें अपने कार्यों को बेहतर करने के लिए स्वयम को मजबूत करने का दिवस है इसलिए हम लोग इस दिवस को एक प्रेणा दिवस के रूप में मनाते हुए अपने आपको निश्चित रूप से राष्ट के लिए समर्पित करने की और चाहे किसी भी अनुसंधान केंद्र का वैग्यानिक हो, चाहे किसी भी कारचेत्र में कारेरत कोई भी व्यक्ति हो, सब के शब लोग रास्ट के निर्माड में अपना योगदान दे रहे हैं, हम सिक्षक हैं, हमारा योगदान रास्ट के लिए महत्वपूर है, हमें चाहिए कि हम अपने कार छेत्र में स्वयम को इस्किल्ड बना करके अपने आपको एक आदर्स शिक्षक बना करके अपने अंदर नित नव नए कौशल को डिबलब करके रास्ट के उन्यन में रास्ट की समरिद्ध में अपना महत्वण योगदान देंगे वह योगदान हमारा ठीक उसी तरह से होगा जैसे बार्डर पर खड़ा कोई सिपाही देश की रक्षा करता है उसका अपना दायत तो है वह स्किल्ड हो करके हमारे देश की सीमाओं की सुरक्षा करता है और हम भी अगर अपने कारचेत्र में कौशल डिबलब करेंगे अपने आपको कौशल यूप्त सिक्ष बनाएंगे तो निश्चित रूप से रास्ट की सेवा में हमारा भी योगदान किसी ना किसी रूप में उसी तरह से होगा इसलिए हम लोगों को चाहिए कि नितनो हम अपने विद्यार्थियों के उत्थान के लिए सदेयू लगे रहें कभी भी हमारे अंदर इस तरह का जोल हमारे आजीविका के लिए हमारा यहा कारे देश के उत्थान के लिए है जब हम इस तरह की सोच के साथ अपने आपको लगाते हैं तो हमारा यहा कारे पूर के रूप में पानित हो जाता है उससे हमारा देश समाज रास्ट भी लाभानवित होता है साथ ही साथ हमारा व प्रियास करने की उद्दत कर लें अब देख रहे हो कि आज के दиля हम लोगुद्याले में इक अठको हर लेकिन हमारे सामने हमारा विद्यारथी नहीं क्यों क्यों कि आप समय पूरा विश्थ keyword प्रक्ष्व करोना जैसे बैस्विप महामारी से जूज रहा है और यहां महामारी हमारे देश कोई नहीं बलकि पूरे विश्व को चपेट में ली हुई है हमें जिस तरह से हमारे बार्डर के शिपाही विसम परिस्थितियों में अपने राष्ठ के रक्षा के लिए लगे होते हैं चाहे उनकी परिस्थितियां भी प्रीत हों चाहे ओले पड़ रहे हो चाहे बर्फ गिर रहे हो किसी भी स्थिति में वे अपनी सीमा को नहीं छोड़ते हैं तो वही दाइत तो आज हमारे उपर भी आपड़ा है करोना जैसी वैश्चिक महामारी के कारण हम अपने हाथ को सिर से रख करके आपने आपको क्रिक्तवी मूर बना करके नहीं बैठ सकते हैं हमें चाहिए कि हम अपने आपको बचाओ में रखते हुए सुरक्षा के उपायों का पालन करते हुए सद्यू लगा रहे सब लोगों को अपने दायतों के निर्वान के लिए आगे आने की आवश्यक्ता है हमारा विद्यार्थी घर पर बैट करके सुरचित रंग से अपने पठन पाठन के कारे को बेतर करने का प्रियास करे हम लोग विद्याले पहुँच करके आपको बेतर सिक्षा देने की और प्रयासरत है सासन प्रदेश सरकार हमारा विभाग जो कुछ भी निर्देश से उसका अच्छर सा पालन करते हुए आपका विद्याले आपको आनलाइन सिक्षा देने के लिए प्रयासरत है और उसमें हम लोग काफी शफलता प्राप्त कर लिए हैं आज 15 अगस्त के इस पाउन पुनी तवसर पर हम अपने अभिभावकों को बड़े ही सहर्स बताना चाहते हैं कि हमारे विद्याले परिवार ने कक्षा 9, 10, 11, 12 के ही वीडियो देखे जाएं तो JPIC Digital Study पर 300 से जादा वीडियो इस एक महीने की अवधि में ही अपलोट करके सिक्षा के छेत्र में जो प्रयास हमारे सिक्षकों ने किया है मैं उनकी भूर भूर प्रसंशा करता हूँ और अपेक्षा करता हूँ किसी तरह से अपने विद्यार्थियों की उननत के लिए विद्याले के कारियों में और सिक्षा के उत्ठान में अपने आपको लगाए रखेंगे सम्मानित गुर्जनों आपका यह त्याग आपका यह प्रयास निश्चित रूप से हमारा अभिभावक हमारे विद्यार्थी समझ रहे हैं और आप इसका नाभाव को निश्चित रूप से मिलेगा इसलिए सभी लोग मेहनत के साथ लगे रहें राश्च तभी उन्नत करेगा जब हर लोग जो भी इस देश में जिस भी जगह पर कारेरत हैं वहाँ अपना सर्वोत्तम देने का प्रयास करेंगे हम दूसरे को ना देख करके केवल अपना देखें और अपना बेहतर करने का प्रयास करेंगे तो हमारा राश्ट उन्नत होगा इन्ही सब भावनाओं के शाथ एक बार फिर से मैं अपने अविभावकों को अपने प्रिविद्यार्थियों को अपने विद्याले के समस्ते स्टाफ को तथा देश के समस्त सम्मानित नागरिकों क स्वतंतरता दिवश्ट की हारदिक शुफकामना देते हुए उनसे अपेक्षा करता हूँ कि जहां भी यो लगे हुए हैं अपने आपको निश्चित रूप से बेहतर से बेहतर देने की और उद्दत करें इससे हमारा राष्ट सम्रिद्धि साली होगा राष्ट गौरो साली ह होगा और राष्ट के विकास में हमारा योगदान होगा जब हम अपने कारे को बेहतर ढंक से संपाधित करते हैं तो उससे जो राष्ट की सम्रिद्धि होती है उसमें जब अपना आंस हम थोड़ा महसूस करते हैं कि हमारे कारण भी राष्ट की सम्रिद्धि में हमारा भी थोड़ा बहुत योगदान है तो निश्चित रूप से हम गवरोशाली महसूस करते हैं इन सब भावनाओं के शाथ सब को बार-बार धन्यवाद देते हुए महापुर्शों को इस्मित करते हुए तिरंगे को नमन करते हुए मैं अपनी बाणी को विराम देता हूं तथा झाल